आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न दिया है, एक 10 वोल्ट 60 वॉट के बल्ब को 100 वोल्ट लाइन से जोड़ने के लिए आवश्यक प्रेरण कुंडली का स्वप्रेरण, स्वप्रेरकत्व होगा, जबकि हमें आवृत्ति का मान 50 हर्ट्ज दिया गया है और यहाँ पे चार विकल्प दिया गया है। तो आइए हम लोग इस प्रश्न को हल करते हैं और देखते हैं कि कौन सा विकल्प जो है सही होगा। तो जैसे प्रश्न में बोला है, हमने यहाँ पे एक बल्ब बना लिया है। बल्ब की शक्ति हम लोग को दे दी गई है, P बराबर साठ वॉट है और वोल्टता V B से हम लोग इसको दर्शा देते हैं, जो कि है हमारे पास 10 वोल्ट। और यहाँ पे एक लाइन से जो 100 वोल्ट की लाइन है, इससे हमको जोड़ना है, तो ये जो प्रेरकत्व होगा, ठीक है, एल, इसका मान क्या होगा हमें ज्ञात करना है। तो देखिए यहाँ से जो हमारे पास यहाँ पे वोल्टता है वह दिया गया है 10 वोल्ट का, और यहाँ पे जो वोल्टता होगा उसे हम लोग वी एल से दर्शा देते हैं, और इन दोनों का जो फेजर धन होगा या फिर फेजर सम जो होगा वह हमें 100 वोल्ट दिया गया है। तो सबसे पहले हम लोग इस बल्ब से होकर के जाने वाली धारा आई का मान ज्ञात कर लेते हैं, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे धारा आई हो जाएगा बल्ब के लिए बल्ब की शक्ति बटे बल्ब की वोल्टता, जो कि है हम लोग वी बी से लिए हैं या फिर 10 वोल्ट जो है, ठीक है। इसको हम लोग सबसे पहले सूत्र के रूप में लिख रहे हैं, वी बी से दर्शा देते हैं। ये हो जाएगा साठ बटे दस, यानी कि बल्ब में जो धारा है वो कितना है, छः एम्पियर है, यानी कि यहाँ से धारा जो है हमें आई का मान छः एम्पियर प्राप्त हो रहा है। अब देखें हमें यहाँ पे L का मान ज्ञात करना है, तो जो लाइन से हम लोग जोड़ रहे हैं उसका मान हमें 100 वोल्ट दिया गया है, अर्थात हमारे पास यहाँ पे अगर देखें इन दोनों का फेजर सम, तो ये हमारे पास हो जाएगा 100 बराबर यहाँ पे जो बल्ब के पास वोल्टता है उसका वर्ग धन यहाँ पे हो जाएगा हमारे पास में जो प्रेरकत्व है उसका वोल्टेज का वर्ग, और ये हो जाएगा वर्गमूल के रूप में। अब देखिए यहाँ पे ये हो जाएगा 100, वर्गमूल को इधर ले आएंगे तो 100 का वर्ग बराबर वीबी का मान हमारे पास है 10, इसका वर्ग धन यहाँ पे हो जाएगा वीएल के वर्ग, इसका हम लोग का मान ज्ञात करना है, ठीक है। इसका हम लोग वर्ग करेंगे तो 100 हो जाएगा और फिर इससे घटा देंगे तो हमारे पास यहाँ पे वी एल का जो मान है वह लगभग हो जाएगा हमारे पास में, या फिर वी एल के वर्ग का मान हम लोग यहाँ पे पहले निकालेंगे ना, तो इसका हम लोग सबसे पहले वर्ग कर देंगे, फिर इसको इधर ले जाके घटा देंगे तो हो जाएगा हमारे पास यहाँ पे दस हजार ऋण यहाँ पे हो जाएगा सौ, और जब हम लोग इसको घटाएंगे तो हमारे पास यहाँ पे मान आ जाएगा नौ हजार नौ सौ। अब हम लोग इसको वर्गमूल कर देंगे तो वी एल बराबर हो जाएगा वर्गमूल नौ हजार नौ सौ, ठीक है। इतना हमारे पास यह वोल्टता के मान में आया है, वर्ग में है।
अब हम लोग इसको वर्गमूल से बाहर निकालेंगे तो वी एल का जो मान है वह लगभग हमारे पास हो जाए निन्यानवे दशमलव चार नौ आठ तो इसको हम लोग लगभग के रूप में लिखेंगे तो ये हो जाएगा निन्यानवे दशमलव पाँच वोल्ट। तो हमने यहाँ पे वी एल का जो मान है उसको ज्ञात कर लिया। अब देखिए हम लोग जानते हैं कि जो वी एल होगा यानी कि वोल्टता जो होगी प्रेरकत्व के पास में वो कितना हो जाएगा, धारा गुणित उसका प्रेरकीय प्रतिघात एक्सएल के गुणनफल के बराबर होगा। और हमारे पास यहाँ पे फिर मान हो जाएगा जो एक्सएल होता है या हमारे पास हो जाता है ओमेगा एल के बराबर, ठीक है, ओमेगा एल के बराबर जहाँ पे ओमेगा जो है आवृत्ति को दर्शाता है, एल प्रेरकत्व को दर्शाता है, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे या फिर हम लोग ये बोल सकते हैं कि जो ओमेगा है वह दो पाई एफ के रूप में भी हम लोग इसको लिख सकते हैं और यहाँ पे हो जाएगा एल, तो पूरे एक्सएल का जो मान है वह हमें प्राप्त हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग मान रखेंगे तो हो जाएगा धारा आई गुणित दो पाई एफ गुणित एल, और हमें एल का मान निकालना है तो इस पूरे पद को हम लोग इधर पक्षांतर कर देंगे, अर्थात प्रेरकत्व एल जो होगा हमारे पास वी एल बटे हो जाएगा दो पाई एफ गुणित धारा आई। अब इसमें मान रखेंगे तो इसका मान हम लोग निकाले हैं निन्यानवे दशमलव पाँच वोल्ट और ये हो जाएगा दो गुणित पाई का मान हमारे पास है तीन दशमलव एक चार और फिर आवृत्ति का मान पचास हर्ट्ज लेने को बोला गया है और हमारे पास धारा का मान आया है छह एम्पियर। इस सबको गुणा करके इसे भाग देंगे तो हमारे पास यहाँ पे प्रेरकत्व एल का जो लगभग मान है वह हो जाएगा शून्य दशमलव शून्य पाँच दो हेनरी हमें यहाँ पे प्राप्त होगा। अब इसके अनुसार हम लोग अपने विकल्प में आते हैं और देखते हैं कि कौन सा विकल्प जो है सही होगा। तो यहाँ पे ए दिया है शून्य दशमलव शून्य पाँच दो हेनरी, यानी कि ए सही होगा। बी दो दशमलव चार दो हेनरी गलत हो जाएगा। सी सोलह दशमलव दो मिली हेनरी ये भी गलत है। डी एक दशमलव छः दो मिली हेनरी ये भी हमारा क्या हो जाएगा, ये वाला जो विकल्प है गलत हो जाएगा। अर्थात हमारा यहाँ पे विकल्प ए जो है सही उत्तर होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।